Welcome back to my YouTube channel Sagar study group. और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि BA second year के ओपन बुक एग्जामिनेशन स्टार्ट हो चुके हैं, जिसमें आज की वीडियो में हम अंग्रेजी भाषा जो FOUNDATION COURSE है ENGLISH LANGUAGE, इसका संपूर्ण प्रश्नोत्तर देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने के पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर भी जरूर कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आता है सेक्शन ए में, और यहाँ पे हमारे आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। और यहाँ पे लिखा गया है नोट कि answer all the following questions, each question carries one mark, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए आपको एक अंक निर्धारित है। तो फर्स्ट है हमारा चूज दी करेक्ट आंसर, और फर्स्ट है what is the purpose of piling rubbish. तो यहाँ जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि टू डिस्पोज it. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इसी का ही second, what assessments of the father's character have made by reading Night of the Scorpion. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा इसका ऑप्शन डी यानी अंतिम। तो यहाँ पे हो जाएगा ये he is a holy man and very pious. उसके बाद third, what can a child's imagine do, sorry imagination do. तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर होगा वह होगा option C, turn a seed into plant. देखते हैं नेक्स्ट, तो आ जाएगा इसमें fourth, Lencho went out into the rain to. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बी ऑप्शन, और ये हो जाएगा कलेक्ट रेन वाटर। फिर हो जाएगा फिफ्थ नंबर पे वेयर वाज एस्नियोव गोइंग। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, निजनी फेयर। अब आ जाता है सेक्शन बी, जिसमें आ जाएंगे हमारे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस, और यहाँ पे जो होगा ईच क्वेश्चन कैरीज थ्री मार्क्स, यानी हर एक प्रश्न के लिए तीन अंक निर्धारित। तो यहाँ जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें कि match the following idioms with their meaning. तो यहाँ पे जो फर्स्ट का हो जाएगा ये हो जाएगा इसका अंत में, यानी ये लास्ट वाला आप एरो को देख पा रहे होंगे, ये एरो लगा हुआ है, और सेकंड वाला ये इस साइड के फर्स्ट वाले से, और थर्ड वाला ये जो बीच में सेकंड वाले से। अब देखते हैं इसका ही क्वेश्चन नंबर थर्ड, यानी write a short note on CV writing. ठीक है, सीवी राइटिंग। तो इसमें जो किया इसका मुख्य प्रश्न किया है सीवी राइटिंग वाला, और इसके अथवा में थे कि इनके हिंदी ट्रांसलेट करने थे, तो इसके अलावा इसे कर लीजिए आप लोग प्रश्न क्रमांक तीन, और इसमें आ जाएगा शॉर्ट नोट सीवी पर। तो सीवी क्या है इसके बारे में, ये यहाँ पे write a short note on CV, यहाँ पे दिया है what is the curriculum vitae, ठीक है, यानी वाइटा, और ये दिया है इसका संपूर्ण जो विवरण है कि सीवी क्या होता है, यहाँ पर भी है।
फिर आ जाएगा हमारा question number four, why did the grandmother carry cry in the Eidgah in the end. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह आपको यहाँ दिया गया है, तो आप इसे देखकर यहाँ से लिख सकते हैं, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट लेकर भी इसे लिख सकते हैं। फिर आ जाता है हमारा question number five, what did Lencho write in his first letter and why. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह यहाँ पे दिया गया है, तो आप इसे यहाँ से देखकर लिख सकते हैं। फिर आ जाता है question number six, justify the title of the story God sees the truth but veils. तो इसका जो टाइटल दिया गया है इसको जस्टिफाई करना है, तो इसका राइट आंसर आप यहाँ से लिख सकते हैं। फिर आ जाता है question number seven, write a short essay on any one of topic. तो इसमें जो इसका सेकंड वाला किया है impact of COVID nineteen on education, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, तो आप इसे यहाँ से देखकर लिख सकते हैं। यहाँ पर भी है इसका राइट आंसर। फिर आ जाता है इसका last question, question number eight, write a letter to your friend, congratulation him on his success in the examination. तो यहाँ पे एक लेटर लिखना है आपको, जिसमें आप कोई सा भी नाम ले सकते हैं, इन्होंने कोई नाम नहीं दिया है तो यहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल के रूप में यहाँ लेटर दिया गया है, तो आप चाहें तो इसे ही लिख सकते हैं वरना ऐसा आप लिख सकते हैं। यहाँ आप कोई से भी नाम ले सकते हैं और आप इस तरीके से इसे कर सकते हैं। Thanks for watching. और बाकी जो सब्जेक्ट्स की वीडियो है बहुत जल्दी ही अवेलेबल होंगी चैनल पे, तो वीडियो को शेयर कर दें और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.